हेलो दोस्तों, आज 24 जून 2021 के Current Affairs को डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, दुनिया का पहला आनुवंशिक रूप से संशोधित रबर प्लांट यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर प्लांट कहाँ लगाया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन ए असम में। तो दुनिया का पहला जीएम रबर प्लांट ये असम में लगाया गया है और इसको डेवलप किया है rubber research institute of India यानी कि आरआरआई ने, जो केरला में स्थित है, ठीक है। तो जीएम रबर इसको डेवलप किया गया है M N S O D gene को रबर प्लांट में डालकर। तो ये M N S O D यानी कि manganese containing super oxide dismutase, इस M N S O D gene को रबर प्लांट से ही लिया गया है और इसको लैब में मल्टीप्लाई करके फिर से रबर प्लांट के सेल में डाला गया है, ठीक है। तो ये जी एम रबर प्लांट अब से सीवियर कोल्ड कंडीशन में भी इसको प्लांट किया जा सकेगा और ये severe cold condition rubber plant के ग्रोथ का मेजर फैक्टर था, यानी कि रबर प्लांट के ग्रोथ को सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता था ये कोल्ड कंडीशन, यानी कि विंटर सीजन में कोल्ड कंडीशन, ठीक है। अच्छा, ये मैग्नीज एक एलिमेंट है, इसका आप एटॉमिक नंबर बताइएगा कमेंट में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, tax inspector without border programme किस देश में लॉन्च किया गया है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी भूटान में। तो टैक्स इंस्पेक्टर विदाउट बॉर्डर यानी कि टी आई डब्ल्यू बी ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है भूटान में। अच्छा, ये इनिशिएटिव है U N D P and O E C D, यानी कि यू एन डी पी मतलब United Nation Development Programme and O E C D मतलब Organisation for Economic Cooperation and Development का, ठीक है। तो ये दो मतलब दो ऑर्गेनाइजेशन का इनिशिएटिव है U N D P and O E C D का, ठीक है। और इसका एम है to make strong the tax administration of Bhutan. तो भूटान के टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन को मजबूत बनाना इसका मेन मकसद है। अच्छा, इसको हमको क्यों याद रखना है? क्योंकि इसका पार्टनरशिप कंट्री है इंडिया, ठीक है। तो इंडिया ट्रांसफ़र करेगा टेक्निकल नॉलेज एंड स्किल को, ठीक है। तो भूटान आपको मैप में यहाँ पे मिल जाएगा, जो कि इंडिया का पड़ोसी देश है, जिसकी कैपिटल है थिम्पू एंड करेंसी है नगल ट्रम। अगला क्वेश्चन है, दुनिया का पहला D N A based COVID nineteen vaccine कौन सा है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी जाइकोव डी, ठीक है। तो ये जाइकोव डी ये world's first D N A based COVID nineteen vaccine है, जिसको डेवलप किया है जायडस कैडिला, जो गुजरात में स्थित है, ठीक है। अगर ये डी सी जी आई यानी कि drug controller general of India अगर इसकी अप्रूवल दे देती है तो ये इंडिया में चौथा वैक्सीन होगा, ठीक है। तो पहला वैक्सीन कौन था? तो कोविशील्ड, जिसको बनाया है एस्ट्राजेनेका एंड ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने, और इसमें मतलब इसको इंडिया में मैन्युफैक्चर कर रहा है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो पुणे में स्थित है, ठीक है। दूसरा वैक्सीन है इंडिया में कोवैक्सीन, जिसको भारत बायोटेक ने बनाया है, और तीसरा वैक्सीन है जिसको डी सी जी आई ने अप्रूवल दी है, वो है स्पुतनिक फाइव, जो कि रसिया का वैक्सीन है।
अगला क्वेश्चन है, भारत में कितने मगरमच्छ के प्रजाति पाए जाते हैं? तो इसका आंसर ऑप्शन ए थ्री। तो भारत में थ्री स्पेसीज ऑफ क्रोकोडाइल पाए जाते हैं, तो वो कौन कौन से हैं? द मगर यानी कि मार्स क्रोकोडाइल, या फिर इसको हम फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल कहते हैं, जो लेक्स एंड रिवर्स में पाए जाते हैं। दूसरा है द सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, जो कि eastern coast and Andaman Nicobar island में पाए जाते हैं। तीसरा है घड़ियाल, जो कि रिवर्स एरियाज में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये अभी चर्चा में क्यों है? क्योंकि रिसेंटली 1975 के बाद पहली बार घड़ियाल को महानदी में देखा गया है नियर सतकोसिया रेंज। ये कहाँ पे स्थित है? तो उड़ीसा में। तो उड़ीसा भारत का एकमात्र राज्य बन गया है जहाँ क्रोकोडाइल के तीनों स्पीसीज पाए जाते हैं, ठीक है। तो घड़ियाल का IUCN red list में स्टेटस है क्रिटिकली इंडेंजर्ड, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन परिवार आर्थिक सहायता योजना किस राज्य की योजना है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी दिल्ली गवर्नमेंट की। तो रिसेंटली दिल्ली गवर्नमेंट ने मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन परिवार आर्थिक सहायता योजना को नोटिफाई किया है और इस योजना के तहत वैसे परिवार जिसने एक भी मेंबर को कोविड नाइन्टीन के कारण खो दिए हैं तो उसको पचास हज़ार रुपये एक बार में दिए जाएंगे। अच्छा, अगर फैमिली से अर्निंग मेंबर की मृत्यु हो जाती है कोविड नाइन्टीन के कारण तो उसको हर महीना पच्चीस सौ रुपया मिलेंगे। और ऑर्फन चिल्ड्रन को जो जिन्होंने अपने माता पिता को खो दिए हैं तो उसको free free education and financial assistance दिया जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अनिर्बन लहरी का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए गोल्फ से। तो अनिर्बन लहरी ये इंडियन गोल्फर है, तो ये अभी चर्चा में क्यों है? क्योंकि रिसेंटली ये टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई हो गया है। तो अनिर्बन लहरी जिसका रैंक है sixty in the Olympic golf ranking, तो फर्स्ट रैंक में कौन है? तो जॉन राम, जो कि स्पेन से बिलोंग करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक डे कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए हर साल तेईस जून को इंटरनेशनल ओलंपिक डे मनाया जाता है। तो इस बार 2021 की थीम है strong healthy stay strong stay active with the Olympic day workout on twenty third June. तो ट्वेंटी थर्ड जून को क्यों मनाते हैं? क्योंकि इसी दिन twenty third June eighteen ninety four को इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का फाउंडेशन हुआ था। तो first time international Olympic day को मनाया गया था 1948 को, याद रखेगा ट्वेंटी थर्ड जून 1948 को first time international Olympic day मनाया गया था। तो एंशंट ओलंपिक गेम्स यह पहली बार कब शुरू हुआ था? तो 776 बीसी में। कहाँ पे हुआ था? तो ग्रीस के ओलंपिया में, ठीक है, याद रखेगा। एंड मॉडर्न ओलंपिक गेम्स यह पहली बार कहाँ शुरू हुआ था? तो फ्रांस के एथेंस में 1896 में शुरू हुआ था, ठीक है। तो आईओसी यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जिसकी हेडक्वार्टर है स्विट्ज़रलैंड में। अच्छा, फर्स्ट इंडियन फीमेल कौन बनी है आईओसी का जो मेंबर है, ठीक है, तो वो है नीता अंबानी। नीता अंबानी पहली फीमेल मेंबर बनी है आईओसी के, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने meditation and yoga science course को लॉन्च किया है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए दिल्ली गवर्नमेंट ने। तो रिसेंटली दिल्ली गवर्नमेंट ने meditation and yoga science course को लॉन्च किया है और इस कोर्स की ड्यूरेशन होगा एक ही एक साल की, ठीक है। तो दिल्ली का सीएम है अभी प्रेजेंट टाइम अरविंद केजरीवाल। अच्छा, लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है दिल्ली का? तो इसका आप आंसर कमेंट में बताइएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, स्टीफन लोफवेन किस देश के प्राइम मिनिस्टर थे? तो इसका आंसर ऑप्शन सी स्वीडन के। तो ये अभी चर्चा में क्यों है? क्योंकि रिसेंटली स्टेफन लोफवेन ये स्वीडन का पहला प्राइम मिनिस्टर बन गया है जो नो कॉन्फिडेंस वोट को हार गए हैं, ठीक है। मतलब अब ये रिज़ाइन देंगे या फिर न्यू इलेक्शन होगा, ठीक है। तो फिनलैंड ये एक यूरोपियन कंट्री है, आपको यहाँ पे मिल जाएगा रेड कलर का, और इसके पड़ोसी देश है नॉर्वे, फिनलैंड, ठीक है। तो स्वीडन की कैपिटल है स्टॉकहोम एंड करेंसी है स्वीडिश क्रोना। अगला क्वेश्चन है, टेबलेट मार्केट रिपोर्ट 2021 में कौन सा कंपनी टॉप किया है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी एप्पल। तो इसको रिलीज़ किया गया है, यानी कि टेबलेट मार्केट रिपोर्ट 2021 को रिलीज़ किया है काउंटर पॉइंट रिसर्च के द्वारा। अच्छा, इसमें share of global tablet market, तो ग्लोबल टेबलेट मार्केट मार्केट में शेयर सबसे ज़्यादा एप्पल का है, यानी कि एक रैंक में है एप्पल, जिसका ग्लोबल मार्केट में शेयर है थर्टी सेवन परसेंट। सैमसंग दूसरे नंबर पे है जिसका शेयर है ट्वेंटी परसेंट एंड हवाई है ग्यारह परसेंट में, ठीक है, तीसरे नंबर पे है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए सुमित्रा मित्रा। तो सुमित्रा मित्रा ये इंडियन अमेरिकन केमिस्ट है, तो रिसेंटली इनको प्रेस्टिजियस यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किसे वर्ल्ड बैंक आईएमएफ के हाई लेवल एडवाइजरी ग्रुप का सदस्य नामित किया गया है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी मोंटेक अहलुवालिया, ठीक है। तो हाई लेवल एडवाइजरी ग्रुप जिसको बनाया है वर्ल्ड बैंक एंड आईएमएफ ने मिलकर, तो इसको क्यों बनाया गया है? To combat challenges arising due to COVID nineteen and climate change. तो Covid nineteen and climate change के कारण जो भी चैलेंजेस आया है तो उससे लड़ने के लिए इसको बनाया गया है। And to deal with the economic crisis, तो इकोनॉमिक क्राइसिस से डील करने के लिए भी इसको बनाया गया है, ठीक है। तो मोंटेक आहलूवालिया ये फॉर्मर डिप्टी चेयरमैन थे प्लानिंग कमीशन के, ठीक है, इसको भी याद रखेगा। तो ये प्रीवियस डे का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप कमेंट में जरूर दीजिएगा। तो क्वेश्चन है, चर्चा में रहे यूफ्लिक्टिस केरला निम्नलिखित में से क्या है? Which of the following is Euphlyctis caerulea recently in news? तो आपका ऑप्शन है snake, bird, frog and lizard.